हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस चैनल suvigya में। साथियों, हम तैयारी कर रहे थे प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा की और यह sanskrit pedagogy है। और आप लोगों को बता दूं, आप किसी भी pedagogy की तैयारी कर रहे हो, चाहे वो CTET हो, MPTET हो, UPTET हो, सभी जगह sanskrit pedagogy में ये प्रश्न पूछे जाने की बहुत ज़्यादा संभावना है। देखिए, अपना विषय है आज का sanskrit अध्ययन अध्यापन में नवाचार। नवाचार से आप लोग समझते ही होंगे कि कुछ नया, या फिर ये कहें कोई नई विधि हो, नई पद्धति हो, नई तकनीकी हो, कोई नई कार्य पद्धति हो, नई सेवा हो, या फिर कोई नया उत्पाद हो, तो ये होता है नवाचार, मतलब कि कुछ नया करना। तो sanskrit में क्या-क्या नवाचार हुआ, किन किन्होंने sanskrit को आगे बढ़ाने के लिए योगदान दिया, तो इनसे संबंधित आज यहाँ पर हम पढ़ेंगे कौन-कौन सी संस्थाएं वर्तमान में sanskrit के उत्थान के लिए, आगे बढ़ाने के लिए कार्यरत हैं और बच्चों के लिए क्या-क्या लाभ हैं, इन सब के बारे में चर्चा करेंगे। चलिए स्टार्ट कर रहा हूँ और ये पूरा मैटर है, ये पीडीएफ आप लोगों को टेलीग्राम ग्रुप suvigya पर मिल जाएगी। और आप लोगों को कुछ पूछना है तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करें, वहाँ पर मैं आप लोगों के आंसर दे दिया करूँगा। देखिए, नवाचार से तात्पर्य शिक्षा या शिक्षा में नवीनता से है, वही जो मैंने अभी आपको कहा है, शिक्षा में क्या नवीन प्रयोग किए जा रहे हैं, चाहे वह प्रौद्योगिकी युक्त परिवर्तन हो या शैक्षिक विधियों का परिवर्तन हो। शिक्षा को रुचिपूर्ण बनाने के लिए समयानुरूप प्रौद्योगिकी का प्रयोग किया जाता रहा है, जिसमें कंप्यूटर सहायक शिक्षा का, इंटरनेट सहायक शिक्षा का, जिसके अंतर्गत कंप्यूटर की कार्यप्रणाली तथा विद्यार्थी विशेष के बीच अनुदेशन के दौरान एक ऐसी प्रयोजनपूर्ण अंतःक्रिया चलती रहती है जिसके माध्यम से विद्यार्थी को अपनी क्षमताओं तथा अधिगम गति का अनुसरण करते हुए निर्धारित अनुदेशनात्मक उद्देश्यों की प्राप्ति में यथेष्ट सहयोग मिलता रहता है। शिक्षा के क्षेत्र में कंप्यूटर विविध प्रकार की ऐसी अमूल्य भूमिका निभा सकते हैं जिसके माध्यम से शिक्षा जगत विविध प्रकार की गतिविधियों को अच्छी विषयों का अध्ययन अध्यापन किया जा सकता है। बिल्कुल ठीक है, शिक्षा जगत में कंप्यूटर का उपयोग बहुत ज़्यादा भी हुआ है, ये बहुत बड़ा नवाचार है और क्रांतिकारी परिवर्तन भी कंप्यूटर के द्वारा हुआ है। शैक्षिक विधियों में परिवर्तन कर रुचिपूर्ण बनाने के लिए राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान ने, आप लोगों ने राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान का नाम सुना होगा, आरएसएस जिसे शॉर्ट में बोलते हैं, ये मानव विकास संसाधन मंत्रालय के अधीनस्थ ये संस्था कार्य करती है और इसकी भारत में बहुत सारी संस्थाएं हैं जहां पर अधिकतर ये कहें कि निःशुल्क जैसी ही सुविधाएं उपलब्ध कराई जाती हैं। बीएड आदि कोर्स हैं और भी, मतलब कि बिल्कुल कम शुल्क लिया जाता है और स्कॉलरशिप अलग से दी जाती है।
तो क्या कह रहे हैं कि राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान ने संस्कृत शिक्षा को सामाजिक एवं वैश्विक रूप दिलाने के लिए नए नए शोध एवं विकास किए एवं संस्कृत भारती ने अपने प्रयास के द्वारा संस्कृत को सामान्य बोलचाल ई भाषा में प्रतिष्ठा प्रतिष्ठित किया है। बिल्कुल ठीक। इस प्रकार अन्य संस्थाएं भी संस्कृत के विकास के लिए प्रयासरत हैं। तो इन्हीं संस्थाओं के बारे में हम जानेंगे कि इन्होंने क्या क्या किया है। एक तो राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान और भी बहुत सारे। तो पहला जो अपन ने नाम लिया था राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान, तो इनके क्या क्या प्रयास रहे संस्कृत को आगे बढ़ाने के लिए। राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान नई दिल्ली में स्थित एक शैक्षणिक संस्थान है। यह भारत सरकार द्वारा पोषित और वित्त पोषित मानित विश्वविद्यालय है। बिल्कुल ठीक है, एक मानित विश्वविद्यालय है और भारत सरकार द्वारा पोषित है। पूरा खर्च जो है भारत सरकार के द्वारा दिया जाता है और पूरा का पूरा जो ये चलाता है, मैंने आपको बताया ही है कि मानव विकास संसाधन मंत्रालय के अंतर्गत आता है। भारत सरकार ने संस्कृत आयोग उन्नीस सौ छप्पन सत्तावन की अनुशंसा के आधार पर संस्कृत के विकास तथा प्रचार हेतु संस्कृत संबद्ध केंद्र सरकार की नीतियों एवं कार्यक्रमों के क्रियान्वयन के उद्देश्य से 15 अक्टूबर 1970, तो 15 अक्टूबर 1970 को एक स्वायत्त संगठन के रूप में इसकी स्थापना की गई थी। और 7 मई 2002 को मानव संसाधन विकास मंत्रालय ये आ गया यहाँ पर, भारत सरकार ने इसे बहुपरिसरीय मानित विश्वविद्यालय के रूप में घोषित किया था। बहुपरिसरीय मतलब इसके भारत में भी बहुत सारे परिसर स्थापित किए गए हैं, जैसे जयपुर हुआ, लखनऊ हुआ, तिरुपति हुआ, श्रृंगेरी हुआ, लखनऊ हुआ, अपने यहाँ भोपाल हुआ, तो ऐसे बहुत सारी जगह पे। उद्देश्य इसका क्या था तो देख लेते हैं उद्देश्य इसके। संस्थान की स्थापना के उद्देश्य पारंपरिक संस्कृत विद्या व शोध का प्रचार, विकास व प्रोत्साहन है और उनका पालन करते हुए संस्कृत विद्या की सभी विधाओं में शोध का प्रारंभ, अनुदान, प्रोत्साहन एवं संयोजन करना है। साथ साथ शिक्षक प्रशिक्षण एवं पांडुलिपि विज्ञान आदि को भी संरक्षण देना, जिससे पाठ मूलक प्रासंगिक विषयों में आधुनिक शोध के निष्कर्ष के संबंध में स्पष्ट किया जा सके तथा इनका प्रकाशन हो सके। इसलिए तो ये भी बहुत सारे कार्य कर रहे हैं, पांडुलिपियों आदि का संरक्षण हो रहा है और संस्कृत में कुछ नया करने का प्रयास कर रहे हैं। इनकी गतिविधियां क्या हैं ये देख लेते हैं। इनकी गतिविधियां रहीं राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान निम्नलिखित कार्यक्रमों की गतिविधियों के संचालन हेतु कृत संकल्प है। चूँकि मैंने भी यहाँ से बीएड किया हुआ है, आरएसएस से, आरएसएस जयपुर से किया हुआ है मैंने, राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान जयपुर से मैंने बीएड किया है, तो जिसकी यहाँ पर चर्चा चल रही है उसी संस्था से किया है मैंने।
देख लेते हैं। देश के विभिन्न राज्यों में केंद्रीय संस्कृत परिसरों की स्थापना करना, बिल्कुल ठीक है। विभिन्न राज्यों में स्थापना चल रही है, चूँकि पूरे राज्यों में अभी नहीं हो पाई है, कुछ राज्यों में ही इसकी स्थापना है। वर्तमान में शायद ग्यारह कुछ एक परिसर हैं। प्राथमिक स्तर में स्नातकोत्तर स्तर तक, ठीक है, प्राथमिक स्तर से स्नातकोत्तर स्तर तक प्रारंभिक पद्धति से संस्कृत के अध्ययन अध्यापन को संचालित करना एवं विद्यावारिधि उपाधि प्राप्ति हेतु शोध कार्य का प्रबंध करना, स्नातक एवं स्नातकोत्तर छात्रों के लिए सेवापूर्ण शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम का संचालन करना, ये सारे के सारे काम वहाँ पर होते हैं। स्वैच्छिक एवं संयुक्त परियोजनाओं को लागू करने लागू करने में अन्य महत्वपूर्ण संस्थाओं के साथ सहयोग स्थापित करना, पांडुलिपि संग्रहालय की स्थापना के साथ साथ अप्राप्य एवं दुर्लभ पांडुलिपियों एवं महत्वपूर्ण ग्रंथों का संपादन और प्रकाशन कार्य आदि की भी व्यवस्था करना इनका कार्य है। आगे, संस्कृत के मौलिक ग्रंथों के प्रकाशन करना, बिल्कुल ठीक है, संस्कृत के मौलिक ग्रंथों का प्रकाशन करना एवं संस्कृत में प्रकाशित पत्र पत्रिकाओं को अनुदान अंगीभूत परिसरों एवं देश के विभिन्न शैक्षिक संस्थाओं में अध्ययनरत छात्र छात्राओं को प्रोत्साहन, ठीक है, संस्कृत देकर प्रोत्साहित करना और पढ़ने के लिए छात्रवृत्ति आदि भी प्रदान करना। और वर्तमान में भी राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान की तरफ से भी छात्रवृत्तियां प्रदान की जाती हैं। संस्कृत में प्रकाशित उपयोगी ग्रंथों को खरीदकर विभिन्न संस्थाओं में निःशुल्क वितरण करना, तो अभी भी निःशुल्क वितरण होते हैं। प्रारंभिक पद्धति से प्राथमिक स्तर से स्नातकोत्तर मतलब आचार्य तक, तो प्रथमा से आचार्य स्तर पर्यंत परीक्षाओं का आयोजन करना बिल्कुल ठीक है। आगे, पारंपरिक पद्धति से संस्कृत शिक्षणरत संस्थाओं को संबद्धता प्रदान करना, वर्तमान में भी बहुत सारे विद्यालय जो हैं इनसे संबंधित हैं और ये संचालित करते हैं। देश की संस्कृत सेवी संस्थाओं को लाभ पहुंचाने के लिए अवकाश प्राप्त अनुभवी संस्कृत विद्वानों की शास्त्र चूड़ामणि योजना के अंतर्गत नियुक्ति करना और विभिन्न संस्थाओं में पदस्थापित करना ये। और एक चीज़ और है कि राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान का एक कार्य और चल रहा है कि कहीं पर भी संस्कृत विद्यालय हो तो उनके लिए ये वेतन भी देते हैं, मतलब वहाँ से संचालित होते हैं ये विद्यालय। विद्यालय आपका रहेगा लेकिन वहाँ से जो शिक्षक मतलब जो संस्कृत पढ़ाने वाले शिक्षक रहेंगे उन्हें अनुदान के रूप में वेतन वहाँ से मिलेगा। तो ये कार्य भी राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान कर रहा है। आगे और भी विशेषताएं हैं। कार्यरत संस्कृत प्राध्यापकों के ज्ञानवर्धन हेतु पुनश्चर्या पाठ्यक्रम का आयोजन करना और समय समय पर देश एवं विदेश विदेश स्तर पर विश्व संस्कृत सम्मेलन जैसे बृहत कार्यक्रमों का भी आयोजन यही करती है। राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान वर्तमान में संचालित कार्यक्रम निम्नलिखित हैं। ये कार्यक्रम वर्तमान में चलते हैं। एक तो पत्रकार एवं अनौपचारिक रीति से संस्कृत शिक्षण, प्रशिक्षण तथा स्वाध्याय सामग्री का निर्माण करना, अनौपचारिक संस्कृत शिक्षण शिविर या फिर ये कहें कि अनौपचारिक संस्कृत शिक्षण और संस्कृत भाषा शिक्षक प्रशिक्षण का भी ये आयोजन करता है। शास्त्रीय ग्रंथों का उन्नत शिक्षण, आगे स्वाध्याय सामग्री का निर्माण करना, इलेक्ट्रॉनिक माध्यमों से संस्कृत कार्यक्रम का प्रसार करना, प्रारंभिक या फिर ये कहें कि पारंपरिक पद्धति से संस्कृत शिक्षण हेतु पाठ्यक्रम का निर्धारण करना, संस्थान एवं संबद्ध संस्थाओं द्वारा संचालित समस्त पाठ्यक्रमों के लिए परीक्षाओं का आयोजन करना, परिसरों की स्थापना करना, बिल्कुल परिसरों की स्थापना की जाती है अलग अलग स्टेट में, योग्य छात्रों को छात्रवृत्ति प्रदान करना, संस्कृत संवर्धन तथा प्रसार हेतु, प्रचार प्रसार हेतु भारत सरकार के विविध योजनाओं का कार्यान्वयन करना और भारत के राष्ट्रपति द्वारा सम्मानित विद्वानों को मानदेय राशि आदि की भी यही ये सब कार्य करता है। और अखिल भारतीय वाक स्पर्धा वाक स्पर्धा प्रतियोगिता आदि का आयोजन करना और स्वैच्छिक संगठन संस्थानों को वित्तीय सहायता प्राप्त करना, यही जो मैंने अभी आपको बताया था कि शिक्षकों को वेतन प्राप्त होती है और ये वेतन मैं भी एक बार ले चुका हूँ। मैंने जहाँ पर पढ़ाया था संस्कृत विद्यालय ही था, तो पर्सनल विद्यालय था, लेकिन वहाँ जो वेतन मिलता था वो राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान से भी मिलता था। तो ये अब एक और है इसी क्षेत्र में जो कि नवाचार के क्षेत्र में काम कर रहा है, अरविंदो आश्रम। तो श्री अरविंद आश्रम है। श्री अरविंदो आश्रम भारत के सबसे प्रसिद्ध एवं धनी आश्रमों से है और आप लोगों को पता होगा कि इसकी जो मुख्य संस्था है ये मुंबई में है। हाँ, मुंबई में है और जहाँ देश विदेश से श्रद्धालु आते हैं। आश्रम के आध्यात्मिक सिद्धांत योग और आधुनिक विज्ञान के अद्भुत मेले को दर्शाते हैं, मेल को दर्शाते हैं। आश्रम में कई विभाग हैं जिनमें कार्यालय, संस्कृत कार्यालय, पुस्तकालय, भोजन कक्ष, पुस्तक, फोटोग्राफ, प्रिंटिंग, कार्यशाला, खेल का मैदान, आर्ट गैलरी, नर्सिंग होम आदि भी शामिल हैं। यहाँ कई विशेष अवसर पर दर्शन उत्सव का आयोजन किया जाता है जिसमें श्री अरविंदो घोष और मीला अल्फासा जो कि माँ के आध्यात्मिक विचारों का प्रचार प्रसार किया जाता है। आश्रम में एक पुस्तकालय भी है जहाँ पर्यटक आध्यात्मिक और योग संबंधी पुस्तकें और योग के नए अनुभव ले सकते हैं।
इस आश्रम का परिचय देख लेते हैं। तो श्री अरविंद आश्रम के मूल में भारत के प्रसिद्ध कवि और दार्शनिक श्री अरविंदो घोष थे। मतलब कि इसकी स्थापना मूल में कहें यही कि जड़ थे, उसकी स्थापना की उन्होंने और कब की? 24 नवंबर 1926 को। तो अरविंदो आश्रम की स्थापना इन्होंने की थी और उसी वर्ष के दिसंबर दिसंबर माह में अरविंद ने यह निश्चय किया कि वे जनता से दूर रहेंगे। और उस समय आश्रम में लगभग 20 से 25 साधक ही थे, जिनमें से एक विदेशी मूल की चित्रकार और संगीतकार मीरा अल्फासा थीं। श्री घोष ने सहकर्मी मीरा अल्फासा को आश्रम की जिम्मेदारी सौंप दी, जिन्हें माँ नाम से जाना जाता था। अरविंदो घोष की मृत्यु के बाद 1950 में मीरा अल्फासा ने अरविंदो ट्रस्ट की स्थापना की और 1973 तक उसे संचालित किया। संस्कृत के उत्थान में श्री अरविंद के प्रयास मीरा अल्फासा माँ, जिन्होंने श्री अरविंद श्री अरविंदो आश्रम ट्रस्ट की स्थापना की थी, जो कि एक चित्रकार और संगीतकार भी थीं। संस्कृत एक साधारण रूप में भारत की राष्ट्रीय भाषा घोषित होनी चाहिए और इस शास्त्रीय भाषा भाषा से माँ गहराई से प्रभावित थीं और भाषा के प्रच भाषा के प्रचलित भय की यह एक मुश्किल और विद्वानों के लिए ही प्रासंगिक भाषा है। तो इसको दूर कर सामान्य जन के उपयोग के लिए संस्कृत का एक सरल रूप चाहती थी और जिसे सरलता से लिखा जा सके, आपस में बातचीत की जा सके और आसानी से समझा जा, जा सके। तो आश्रम में स्थित संस्कृत कार्यालय माँ की संस्कृत के प्रति इसी निष्ठा का परिणाम है। तो वहाँ पर एक संस्कृत कार्यालय भी है जो कि इन्होंने अल्फासा जी ने उसकी स्थापना कराई थी। और संस्कृत के सरल रूप को बढ़ावा देने के लिए लोकप्रिय बनाने में श्री अरविंदो आश्रम का संस्कृत कार्यालय कई वर्षों से सक्रिय एवं संस्कृत के लिए समर्पित है। इस दिशा में आश्रम के संस्कृत कार्यालय के अनुसंधान कार्य ने अब तक एक अलग तरीके से अपनाने के लिए संस्कृत को अध्यापन और सीखने के लिए कई नवीन पुस्तकों का संपादन किया है। शुरुआती दौर में ये पुस्तकें विशेष रूप से बहुत आसानी से भाषा में सीखने में मदद मददगार साबित हो पाएंगी। बिल्कुल ठीक है, मतलब कि ये कह रहे हैं शुरुआती दौर में ये पुस्तकें विशेष रूप से बहुत आसानी से भाषा सीखने में मददगार साबित हो पाएंगी, जो कि मुश्किल माना जाता था। तो अरविंदो आश्रम के बहुत ज़्यादा प्रयास हैं और लगातार अभी भी वहाँ से ऐसी पुस्तकें प्रकाशित की जा रही हैं कि जिसके माध्यम से छात्र अच्छी तरह से और संस्कृत को समझ सकें, बोल सकें।
वहाँ के कुछ प्रकाशन हैं, learn Sanskrit the natural way, speak Sanskrit the easy way, ये दो वहाँ से प्रकाशित होती हैं इंग्लिश में। और संस्कृत कैसे पढ़ें, सुरभारती नाम से एक से चार भाग हैं उसके। संस्कृत सरल संस्कृत सरणी है ये, एक से इसके दो पार्ट हैं। और संस्कृत व्यवहार, संस्कृतस्य व्यवहारिक स्वरूपम नाम से है एक, और एक छंदोवल्लरी है, जो कि शुरुआती समय में संस्कृत भाषा सीखने और लोकप्रिय बनाने में बेहद सहायक हैं ये। तो ये तो थे अरविंदो आश्रम के प्रयास। अब है संस्कृत भारती, तो इनका भी बहुत बड़ा योगदान है संस्कृत को आगे ले जाने में। अपन लोग सोचते हैं कि संस्कृत को आगे ले जाने में ले जाने में कौन-कौन कार्य कर रहा है, तो इन सभी संस्थाओं के बहुत ज़्यादा प्रयास हैं संस्कृत को आगे ले जाने में, और कई प्रकार से ये संस्थाएं समर्पित हैं। चलते हैं संस्कृत भारती के प्रयासों पर। तो संस्कृत भारती एक सांस्कृतिक संस्था है जो कि संस्कृत को पुनः बोलचाल की भाषा बनाने में संलग्न है। आप लोगों ने सुना होगा अनौपचारिक शिक्षण शिविरों का आयोजन होता है, जहां पर संस्कृत में बोलना सिखाया जाता है। कहीं चौदह दिन का होता है, कहीं एक महीने का होता है। तो उन सभी शिविरों का आयोजन ये संस्कृत भारती ही करती है, जहां के प्रशिक्षित विद्वान अन्य साथियों को या फिर ये कहें कि अन्य छात्रों को प्रशिक्षित करते हैं। तो जो यहाँ पर थे अपन चमू कृष्ण शास्त्री ने समस्त विश्व में संस्कृत भाषा को पुनर्जीवित करने के लिए इस संस्था की स्थापना की थी। तो किसने की थी आपको याद रखना है, चमू कृष्ण शास्त्री जी ने इसकी स्थापना की थी संस्कृत भारती की। संस्कृत भारती नाम से यह संस्था है और संस्कृत भारती नामक संस्था की स्थापना किसने की थी? चमू कृष्ण भारती जी ने। और इसका परिचय अपन देख लेते हैं। संस्कृत भारत की अति प्राचीन भाषा है, किंतु दुर्भाग्य से आधुनिक काल में इसकी उपेक्षा की जा रही है। स्वा जो कि स्वर्गीय बाला साहब आप्टे संस्कृत के परम आग्रही थे और स्वयं सेवकों को संस्कृत सीखने तथा इसका प्रचार करने के लिए प्रेरित करते थे। इस कारण अनेक स्वयंसेवक इस दिशा में कार्य करते हुए प्रांतीय तथा स्थानीय स्तर पर भारत संस्कृत परिषद, बहुत सारे प्रयास हैं इनके भी। ये पहली संस्था है, ये स्थानीय स्तर पर है। स्वाध्याय मंडल, विश्व संस्कृत प्रतिष्ठान आदि अनेक कार्य प्रारंभ किए गए। और फरवरी उन्नीस सौ छियानवे में संस्कृत के क्षेत्र में कार्य करने वाले देश के सभी कार्यकर्ता दिल्ली में एकत्रित हुए, जहां उपरोक्त संस्थाओं का विलय करके अखिल भारतीय स्तर पर संस्कृत भारती की स्थापना हुई। देखिए, मतलब जो ये बहुत सारी संस्थाएं थीं, यहाँ पर ने स्वाध्याय मंडल देखा, ये देखे, ये तो इन सब के जगह पर फिर एक संस्था की स्थापना हो गई। कौन सी? संस्कृत भारती की। इसके उद्देश्य क्या क्या रहे, यहाँ पर मैं पॉइंट यहाँ नहीं डाल पाया, उद्देश्य वाला यहाँ डालना चाहिए था, अच्छा लगता देखने में। उद्देश्य देख लेते हैं।
संस्कृत का प्रचार प्रसार करना और संस्कृत संभाषण सिखाकर फिर से व्यावहारिक भाषा बनाना, तो एक ये उद्देश्य है पहला। जब लोगों के मन में संस्कृत के प्रति प्रेम जागेगा तो संस्कृति के प्रति स्वाभाविक प्रेम उत्पन्न होगा। संस्कृत भारतीय, जो कि संस्कृत भारती का मूल उद्देश्य यही है, संस्कृत बोलना, संस्कृत बोलना सीखना, संभाषण के माध्यम से संस्कृत का प्रचार प्रसार करना और संस्कृत को फिर से व्यावहारिक भाषा बनाना। देखिए इनका प्रमुख उद्देश्य यही है। आपसे यदि पूछा जाए पेपर में कि संस्कृत भारती का प्रमुख उद्देश्य क्या है, तो संस्कृत भारती का प्रमुख उद्देश्य यही है कि आप लोग संस्कृत बोल सकें, गांव-गांव तक पहुंचाना इनका लक्ष्य है और बोलचाल की भाषा बनाना है। और संस्कृत को संस्कृत के माध्यम से ही पढ़ाने के लिए विविध उपक्रम, मतलब ये कह रहे हैं संस्कृत भाषा को संस्कृत के माध्यम से ही पढ़ाने के लिए। आप लोगों ने देखा होगा कि आप लोगों को उत्तर भी संस्कृत में ही देने होते हैं, तो इन्हीं के ये कार्यक्रम हैं कि संस्कृत में ही आप लोगों को उत्तर लिखने पड़ेंगे। आप कक्षा टेंथ का पेपर दें तो आप हिंदी में नहीं लिख सकते हैं वहाँ पर। और भी मतलब संस्कृत की पढ़ाई संस्कृत में ही होनी चाहिए। और संस्कृत से जाति, मत, पंथ, भाषा, ऊंच नीच आदि सभी भेदभाव को मिटाकर सामाजिक समरसता लाना और भारत में सांस्कृतिक पुनरुत्थान करना। बिल्कुल ठीक है, इनके प्रयास बहुत बढ़िया हैं, क्योंकि मैंने जहाँ पर पढ़ाई की है वो संस्था टोटल जैन है, लेकिन वहाँ पर जो पढ़ाई होती है टोटल संस्कृत होती है, संस्कृत टू संस्कृत। और वो भी कहाँ से, सिक्स से लेकर के छठवीं से लेकर आप वहाँ पर एमए तक का पूरा कोर्स करके ही निकलते हैं सब लोग, एमए तक का। पूरी संस्था ये कहें जैन है वैसे, लेकिन वहाँ पर संस्कृत का पूरा कंप्लीट पढ़ाया जाता है। तो इस प्रकार से तो वहाँ कोई जाति या पंथ का भेदभाव नहीं है, कॉलेज रहते हैं, वहाँ पर कोई भी आकर के और पढ़ सकता है। यहाँ पर संस्कृत भारती के प्रयास दिए हुए हैं, जहाँ संस्कृत देखें संस्कृत भारती द्वारा संस्कृत संभाषण शिविर आयोजित किए जाते हैं। इसका प्रमुख उद्देश्य यही है। और इनमें दस दिन तक प्रतिदिन दो घंटे के प्रशिक्षण द्वारा बालक बालिकाएं संस्कृत में संभाषण करने योग्य हो जाते हैं। संस्कृत संभाषण सीखने के लिए संस्कृत के आचार्यों को प्रशिक्षण दिया जाता है। अब तक ऐसे हजारों आचार्यों द्वारा लाखों लोगों को संस्कृत संभाषण सिखाया जा चुका है। पत्राचार द्वारा संस्कृत अध्ययन की योजना चार भाषाओं में वर्तमान में प्रचलित है। संस्कृत भारती द्वारा संस्कृत भारती द्वारा कुछ अन्य प्रयास भी किए जा रहे हैं, जिनमें प्रमुख है संस्कृत परिवार योजना और संस्कृत ग्राम योजना, संस्कृत बाल केंद्रम योजना, जो कि खेलों के माध्यम से संस्कृत व संस्कृति का ज्ञान दिया जाता है। संस्कृत भारती के प्रयासों से कर्नाटक के मत्तूर, कर्नाटक के मत्तूर जिले में एक ग्राम में संस्कृत आम बोलचाल की भाषा बन गई है। कहाँ पर? मत्तूर में, जो कि कर्नाटक का एक गांव मत्तूर है। यहाँ पर आम लोग संस्कृत बोलते हैं, सभी लोग संस्कृत बोलते हैं। जैसे अपने यहाँ कोई बुंदेली बोलता है, कोई बघेली बोलता है, कोई मारवाड़ी बोलता है, कोई बहुत सारी भाषाएं हैं। तो ऐसे ही वहाँ पर उनके मुख्य कार्यक्रम देख लेते हैं। इनके मुख्य कार्यक्रम क्या हैं संस्कृत भारती वालों के? तो दस दिन तक संस्कृत संभाषण शिविरों में प्रतिदिन दो घंटे की कक्षा, बिल्कुल ठीक है। संस्कृत आचार्यों को प्रशिक्षण, संपूर्ण ध्यान से समर्पित पूर्णकालिक कार्यकर्ताओं का निर्माण, मतलब कि जो वहाँ पर कार्यकर्ता निर्मित होंगे वो जीवन भर के लिए समर्पित रहेंगे। सेवा बस्तियों में संस्कृत कक्षाएं, बिल्कुल ये कहें कि उपेक्षित जगह जो हैं जहाँ पर संस्कृत बिल्कुल नहीं है वहाँ पर संस्कृत का प्रकाश प्रचार प्रसार करना, पुस्तकों का प्रकाशन कराना, पत्राचार द्वारा संस्कृत शिक्षा हिंदी, गुजराती, मराठी, तमिल, आंग्ल, कन्नड़ और मलयालम आदि में कराना। इनकी उपलब्धियां क्या रही अभी तक ये भी देख लेते हैं। तो आज तक इन्होंने 80 लाख लोगों को संस्कृत का प्रशिक्षण दिया है, संभाषण का प्रशिक्षण। लगभग अट्ठारह हजार आचार्यों का प्रशिक्षण किया है, पैंसठ पुस्तकों का प्रकाशन किया है, दो हजार संस्कृत गृहम, दो हजार संस्कृत के घर इन्होंने ये कहें कि बनाए हैं जहाँ संस्कृत लोग बोलते हैं। दो संस्कृत के ग्राम हैं जहाँ पर पूरा गांव संस्कृत बोलता है। संस्कृत संभाषण को सरल, सरल, सरलता से सिखाने की एक अपूर्व पद्धति का विकास इन्होंने किया है। अमेरिका, इंग्लैंड आदि देशों में संस्कृत भारती का काम चल रहा है। अंतरात्मा पर भी संस्कृत भारती का अंतः क्षेत्र है। और इस शताब्दी की समाप्ति से पहले भारत में संस्कृत का चित्र बदलने के लिए व्यापक कार्य योजना तय और उसके अनुसार संस्कृत भारती ने अपने कार्य शुरू किए हैं। संस्कृत को फिर से भारत की बोलचाल भाषा बनाने की दृष्टि से उन्नीस सौ इक्यासी में संस्कृत भारती द्वारा स्थापित समर्पित शिक्षकों के साथ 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 जिन्होंने संस्कृत के माध्यम से अपनी सांस्कृतिक उत्तराधिकार की रक्षार्थ अपने महत्वपूर्ण यौवन को समर्पित किया है, ऐसे ऐसे सेवाव्रतियों तथा पूर्णकालिक कार्यकर्ताओं का देशव्यापी ढांचा भी खड़ा किया जा सकता है। इसके लिए संस्कृत भारती सामाजिक जीवन के विभिन्न क्षेत्रों के महत्वपूर्ण लोगों का योगदान प्राप्त कर रही है। बहुत सारे लोग संस्कृत भारती के लिए कार्य करते हैं और निःशुल्क कार्य करते हैं। बहुत ज़्यादा खुशी होती है कि ऐसे लोग संस्कृत के लिए आगे आ रहे हैं। चूँकि इनके जो कार्यक्रम होते हैं उन सभी कार्यक्रमों के लिए गवर्नमेंट पैसा देता है। जैसे कि राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान हुआ तो इस संस्था को पूरा गवर्नमेंट चलाती है, पूरा गवर्नमेंट की तरफ से होता है, क्योंकि संस्कृत संवर्धन के लिए यहाँ पर सारे कार्य चल रहे हैं। और इस मैटर पर आपको जो पॉइंट्स अच्छे लगें वो पॉइंट आप लोग नोट करें और इन संस्थाओं के बारे में भी समझ लें ध्यान से कि इन संस्थाओं के क्या-क्या कार्य हैं और वर्तमान में क्या-क्या कर रहे हैं, इनके ग्रंथ कितने प्रकाशित हुए हैं, कब इनकी स्थापना हुई, तो यहाँ पर सारी जानकारी दी गई है। और ये बहुत अच्छा मैटर है। मुझे बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है इस प्रकार के मैटर लाने में, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। जो मुझे अच्छा लगता है कि हाँ इससे कुछ पूछा जा सकता है या फिर कभी प्रश्न पूछा गया है तो वो सारे के सारे मैटर लाने की कोशिश करता हूँ। चूँकि मैंने सारा का सारा ये पढ़ा है, लेकिन हाँ अपने मन से भी आप लोगों को समझा सकता था, लेकिन मैंने सोचा कि इसमें अच्छा मैटर दिया हुआ है तो यही का ही आपको बोलूँ और इसमें जो समझाने लायक हो वो समझा दूँ। तो आज का ये मैटर बहुत अच्छा रहा अपना, और आप लोगों से यही निवेदन है कि आप इस वीडियो की लिंक को इतना ज़्यादा शेयर करें कि आपके जितने भी मित्र हों उनके पास पहुंच जाए। सारे ग्रुप्स में आप लोगों को शेयर करना है, और यदि आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी करना है। और कुछ भी आपको पूछना है तो आप लोग, मैंने आपको बताया ही था, इंस्टाग्राम पर आप फॉलो करके और वहाँ पर पूछ सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।